Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो स्टूडेंट एब्रोड से एमबीबीएस करना चाहते हैं उनके लिए एनएमसी ने रेगुलेशंस का एक ड्राफ्ट तैयार किया है जिसे फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट रेगुलेशन 2021 कहा जाएगा। इसमें NExT Exam के बारे में भी बताया गया है। हालांकि ये अभी ड्राफ्ट ही है, यह ऑफिशियल गजट में पब्लिश होने के बाद लागू होगा। तो इसमें एब्रोड से एमबीबीएस करने के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेट किया गया है। इसके बाद इसमें FMG और NExT Exam के बारे में भी कहा गया है। तो सबसे पहले हम एलिजिबिलिटी की बात करते हैं। तो इसमें सबसे पहले उन स्टूडेंट की एलिजिबिलिटी के बारे में बताया गया है जिन्होंने टेन प्लस टू इंडिया से पास की है, और उसके बाद उन स्टूडेंट की एलिजिबिलिटी के बारे में बताया है जिन्होंने टेन प्लस टू या इसके समकक्ष परीक्षा और एमबीबीएस दोनों आउटसाइड इंडिया से पास किया है। तो सबसे पहले हम उन स्टूडेंट की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे जिन्होंने टेन प्लस टू इंडिया से पास की है और वो एब्रोड से एमबीबीएस करना चाहते हैं। तो आप ये देख रहे हैं इसमें इंडिया के स्टेट ओब्लिक सेंटर गवर्नमेंट द्वारा रिकॉग्नाइज्ड स्कूल से ट्वेल्व इयर्स की स्कूलिंग यानी टेन प्लस टू पास की हो। दूसरी कंडीशन इसमें यह है कि टेन इलेवेंथ और ट्वेल्थ या फिर ग्रेजुएशन में यानी लास्ट टू ईयर में साइंस सब्जेक्ट से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी से पास की होनी चाहिए। इनमें प्रैक्टिकल के मार्क्स भी इंक्लूड हैं। थर्ड नंबर में इसमें यह कंडीशन दी गई है कि इन सब्जेक्ट में एंट्रेंस एग्जाम के लिए मिनिमम एलिजिबल मार्क्स के साथ पास होना चाहिए। चौथी और अहम इसमें बात यह बताई गई है कि एब्रोड के लिए नीट यूजी एग्जाम क्वालिफाई होना चाहिए। तो ये तो था जिन्होंने इंडिया से टेन प्लस टू या फिर ग्रेजुएट कर रखा है और वो एब्रोड से एमबीबीएस करना चाहते हैं, उन स्टूडेंट के लिए ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था। अब हम उन स्टूडेंट की एलिजिबिलिटी के बारे में बात करेंगे जिन्होंने आउटसाइड इंडिया से टेन प्लस टू या ग्रेजुएशन और एमबीबीएस पास कर रखी है और वो इंडिया में प्रैक्टिस करना चाहते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट ये है कि उन्होंने टेन प्लस टू या फिर graduate first year science subject physics, chemistry, biology या बायोटेक्नोलॉजी और इंग्लिश से पास की होनी चाहिए।
दूसरा पॉइंट ये है कि टेन प्लस टू के बाद 54 मंथ की एमबीबीएस की स्टडी कंप्लीट होनी चाहिए और ट्वेल्थ मंथ की इंटर्नशिप कंप्लीट होनी चाहिए। अगर आप ग्रेजुएशन के बाद एमबीबीएस करते हैं तो 48 इयर्स मंथ की स्टडी एमबीबीएस की और ट्वेल्थ मंथ की स्टडी इंटर्नशिप कंप्लीट होनी चाहिए। इसमें नेक्स्ट में ये कहा गया है कि अभी जिन स्टूडेंट ने टेन प्लस टू और एमबीबीएस अब्रॉड से किया है उनकी इंटर्नशिप भी उसी कंट्री से कंप्लीट होनी चाहिए जहां से उन्होंने एमबीबीएस किया है। हालांकि जिन स्टूडेंट ने टेन प्लस टू इंडिया से किया है और एमबीबीएस अदर कंट्री से किया है उनकी इंटर्नशिप की कोई बाध्यता नहीं है। नेक्स्ट में है ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने टेन प्लस टू और एमबीबीएस अदर कंट्री से पास कर रखी है उनको उस कंट्री में प्रैक्टिस के लिए रजिस्टर्ड करना होगा जो टेन इयर्स के लिए वैलिड होगा। ये उन स्टूडेंट को ज़रूरत नहीं है जिन्होंने इंडिया से टेन प्लस टू पास की है और नीट का एग्जाम देकर एब्रोड से एमबीबीएस कर रहे हैं। अब इसमें लास्ट में एक इम्पोर्टेंट बात कही गई है, वो FMG और NExT Exam के बारे में कही गई है। इसमें कहा गया है कि इंडिया में जब तक NExT Exam लागू नहीं होता तब तक इंडिया में लाइसेंस के लिए FMGE देना होगा जो एब्रोड से एमबीबीएस करके आएंगे। जो एब्रोड से एमबीबीएस करने वाले स्टूडेंट के लिए इंडिया में आने के बाद साल में दो बार होता है ये FMG टेस्ट। ये FMG क्लियर करने के बाद आप इंडिया में प्रैक्टिस के लिए एलिजिबल हैं। आने वाले समय में अभी NExT Exam होगा जो इंडिया से एमबीबीएस कर रहे स्टूडेंट और एब्रोड से एमबीबीएस कर रहे स्टूडेंट दोनों को क्वालिफाई करना होगा। यह शायद 2022 तक लागू होने की संभावना है। ये NExT Exam दो स्टेप में होगा, नेक्स्ट वन और नेक्स्ट टू। जिन स्टूडेंट ने एब्रोड से एमबीबीएस किया है उनके लिए नेक्स्ट वन में एक एडिशनल पेपर होगा जिसमें प्री और पैरा क्लिनिकल सब्जेक्ट होंगे। अभी इसमें लास्ट में एक बात लिखी गई है जो स्टूडेंट को विचलित करने वाली है। इसमें लिखा है कि एब्रोड से एमबीबीएस करने वाले स्टूडेंट को FMG या फिर NExT Exam MBBS कंप्लीट करने के दो साल के अंदर अंदर क्वालिफाई करना होगा। तो दोस्तों ये अभी ड्राफ्ट ही है, इसमें और कुछ भी चेंज हो सकता है। जैसे ही इसमें कोई अमेंडमेंट होगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। वैसे इसमें जो दो साल का टाइम पीरियड दिया गया है वो हो सकता है हटा दिया जाए, क्योंकि 2008 में भी ऐसा तीन साल का टाइम पीरियड लगाया गया था जो बाद में हटा दिया गया था।
जो इंडिया से एमबीबीएस कर रहे हैं उन स्टूडेंट के लिए नेक्स्ट वन और नेक्स्ट टू के बारे में डिटेल्ड वीडियो बनाकर मैंने समझा दिया है। आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं या फिर आप सर्च बार में chopra education next exam search करेंगे तो डिटेल्ड वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों, हर न्यू अपडेट को सही तरीके से समझाने के लिए हमारा चैनल विख्यात है। इसमें आप हमारे चैनल पर ट्रस्ट कर सकते हैं। इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हुए नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए नेक्स्ट अपडेट के साथ फिर हाजिर होऊंगा। इस वीडियो में मैंने next exam FMGE exam के बारे में बताया है, जो एब्रोड से एमबीबीएस कर रहे हैं उनके लिए ड्राफ्ट तैयार किया है, उसके बारे में ही इसमें सब कुछ समझाया गया है। इसमें चेंजिंग सिर्फ नेक्स्ट और एफएमजी की है, बाकी सारा सब कुछ सेम है। जो पहले एब्रोड से एमबीबीएस के लिए नियम लागू होते थे वही है इसमें, बाकी कुछ जो चेंजिंग है वो मैंने लास्ट में आपको बता दिया गया है। आ, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूँ विदा। जय हिंद।